नमस्कार दोस्तों, मैं हूं surjeet shyamal और आप देख रहे हैं worker voice.in। दोस्तों, ऐसे तो जहां भी आप काम करते हैं वहां पे अगर आपका एम्प्लॉयर यानी कि मालिक नौकरी से निकालना चाहे तो उनके कई बहाने होते हैं। कई बार लीगल तरीके से आपको निकाला जाता है, कई बार इलीगल तरीके से निकाला जाता है। दोनों कंडीशन में अगर आप उससे संतुष्ट नहीं हैं तो आप उसको संबंधित लेबर कोर्ट के अंदर चैलेंज कर सकते हैं अगर आप वर्कर वर्कमैन कैटेगरी में आते हैं। लेकिन अभी पूरे देश में लॉकडाउन होने के बाद बहुत सारे लोगों को नौकरी से निकाला गया है, लेकिन उसमें अलग-अलग रीज़न है, जिसमें कि एक रीज़न अभी हाल फिलहाल में कई जगह आपके कमेंट्स के माध्यम से या देखने पढ़ने को मिला। उनको ये कहा गया कि आप कोरोना वैक्सीन नहीं लगवाएंगे तो आपको नौकरी से निकाल दिया जाएगा। कई जगह निकाला गया, कई लोगों को धमकी दे करके वैक्सीन लगवाया गया। इसके साथ ही कई जगह इंक्रीमेंट रोक देने की बात कही गई और इसके बाद भी सोशल मीडिया के माध्यम से आप लोगों को जानकारी मिलती होगी कि अगर ये वैक्सीन नहीं लगवाएंगे तो आपको क्या होगा, सरकारी सुविधाएं वगैरह आपकी रोक दी जाएगी। और इसी के बारे में एक RTI, एक RTI एक्टिविस्ट ने लगाया था और उसी का जवाब का कॉपी है, जिसको पढ़ने के बाद आपके इन सारे सवालों का जवाब मिल जाएगा और उस का जो पीडीएफ कॉपी है वो भी मैं आपको दूंगा, ताकि इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम आप में से किसी के साथ, आपके किसी साथी, किसी रिश्तेदार के साथ हुआ हो तो ये आपके काम आ सके। तो इसके लिए आपसे अनुरोध है इस वीडियो पे आप अंत तक बने रहें और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो जल्द से जल्द इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर क्लिक करें, ताकि हम इस चैनल पे आप वर्कर से संबंधित जो भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। तो आइए दोस्तों, हम इसको स्टेप बाय स्टेप करके जानते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दें। अगर आप सरकारी या गैर सरकारी किसी भी विभाग, कंपनी आदि में काम करते हैं तो सरकार की तरफ से कोरोना वैक्सीन का देने का काम जोरों पे चल रहा है। हर उम्र, हर वर्ग के लोगों के लिए अलग-अलग डेट सुनिश्चित करके उनको वैक्सीन लेने के लिए कहा जा रहा है। इसके साथ ही लोगों के मन में बहुत सारी इस वैक्सीन को लेकर के आशंकाएं हैं। तो क्या अगर हम इसको लेने से इनकार करें तो जो सुविधा है या फिर नौकरी से निकालना या इंक्रीमेंट आदि क्या एम्प्लॉयर हमारा रोक सकता है? और इन्हीं सारे सवालों को लेकर के एक RTI एक्टिविस्ट ने एक RTI लगाया था। ऐसे तो इन सभी सवालों का जवाब जो RTI लगाया गया था उसके रिप्लाई में आपको मिल जाएगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि इंडिया टीवी न्यूज़ के अनुसार दिल्ली पुलिस के जनरल डायरी में कहा गया था कि जो पुलिसकर्मी कोरोना वैक्सीन नहीं लगवाएंगे उनके वेतन वृद्धि में कटौती की जाएगी, जबकि बाद में जिस पुलिसकर्मी ने जनरल डायरी में एंट्री की थी उसके खिलाफ डिपार्टमेंटल इंक्वायरी की जा रही है। अब नई एंट्री करके कहा गया है कि Covid Vaccine के लिए प्रेरित करने के लिए कहा गया था, इंक्रीमेंट नहीं काटा जाएगा, यानी कि यू टर्न ले लिया गया है। यह एक एग्जाम्पल दिखाने के लिए मैंने दिया है, चूँकि ये पोर्टल पे है और इसका लिंक मैंने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो हमारे ब्लॉग है WWW worker voice.in उस पर डिटेल में पढ़ सकते हैं और वहाँ पे जो पेपर है दिल्ली पुलिस का वो भी आपको मिल जाएगा। अब इसके बाद आते हैं RTI में क्या सवाल किया गया था और किसने सवाल पूछा था। झारखंड निवासी श्री अनुराग सिन्हा RTI एक्टिविस्ट ने भारत सरकार के परिवार एवं कल्याण मंत्रालय से कोरोना वैक्सीन के बारे में RTI लगा करके पूछा। उन्होंने अपने RTI में छः सवाल पूछे थे, जो कि पहला है कोरोना वैक्सीन लेना स्वैच्छिक है या अनिवार्य या ज़बरदस्ती। दूसरा है वैक्सीन नहीं लेने पे सारी सरकारी सुविधाएं बंद कर दी जाएगी, सरकारी योजना पेंशन। तीसरा, यदि कोई आईएएस, आईपीएस, स्वास्थ्य या पुलिस कर्मचारी नागरिक को धमकी दे कि वैक्सीन नहीं ले तो ये कर देंगे, तो नागरिक क्या कर सकता है, क्या कोर्ट जा सकते हैं। चौथा है क्या वैक्सीन नहीं लेने पे स्कूलों, कॉलेजों, विश्वविद्यालय पर गैस कनेक्शन, पानी, बिजली, बिजली कनेक्शन, राशन आदि के लिए क्या वैक्सीन नहीं मिलेंगे? क्या वैक्सीन नहीं लेने पे नौकरी से निकाला जा सकता है? छठा है वेतन रोका जा सकता है और निजी सरकारी विभाग दोनों में। इस तरह का सवाल है, टूटी फूटी भाषा में उन्होंने RTI लगाया था। इसके जवाब में श्री स्वरूप सिंह अवर सचिव सीपीआईओ भारत सरकार, इनका फ़ोन नंबर भी हमने दिया है और जो लेटर है उसका नंबर भी दिया है और इसका पीडीएफ कॉपी भी आपको हमारे पोस्ट के लास्ट में मिल जाएगा। और इन्होंने पहले सवाल के जवाब में लिखा है कि कोरोना वैक्सीन लेना स्वैच्छिक है, मतलब आपके स्वेच्छा पर। इसीलिए जब आप कोरोना वैक्सीन लेने जाते हैं तो आपसे एक फॉर्म भराया जाता है कि भाई आपकी सहमति है। और इसके बाद बाकी सारे सवालों के जवाब में आवेदन में लिखी बातें निराधार है, किसी भी सरकारी सुविधा, नागरिकता, नौकरी इत्यादि से वैक्सीन का कोई संबंध नहीं है, जो कि जवाब में लिखा गया है। अब ये पेपर मैं आपको इसीलिए दे रहा हूँ कि आप में से किसी भी साथी को नौकरी से निकाला गया हो या वेतन वृद्धि रोकी गई हो या जो भी इसमें बात बताई है वैक्सीन नहीं लेने के बाद आपके ऊपर इस तरह का कुछ भी हुआ हो, तो ये जो पीडीएफ है, जो RTI का जवाब है, आपके काफ़ी काम आएगा। उम्मीद करूँगा ये जानकारी आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होगी। और इसके साथ ही आप क्या करेंगे, इसको अधिक से अधिक शेयर करेंगे, अधिक से अधिक साथियों तक इसको पहुंचाने की कोशिश करेंगे। आपका कोई भी सवाल हो नीचे कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक करेंगे और अधिक से अधिक शेयर करेंगे ताकि अधिक से अधिक साथियों तक ये जानकारी पहुंच पाए। इसके साथ ही विदा लेता हूं, जल्द ही एक नई जानकारी के साथ मिलते हैं। धन्यवाद।